में यह देखिये पुलिस के छोडने के बाद जैराम मातो पहली बार जो है सामने आपको नज़रा रहे होंगे जैराम जी आज जो है पुलग और दो सिवतले कतो हुआ değişकुत को पृड़ियो में तो भाकतर के का यहिसोंग माट मैंत, जिंदा जिंदाबाद लीडियोंट। wz म्याज़ जिंदाबाद। जिंदाबाद लीडियोंट॥ एधीयोंट। जिंदाबाद॥ जाराम जी आप जो है आज आपको पुलिस ने किरफ्टार किया था इरासत में लिया था कितने गंटे थाने में रथाई और क्या क्या आपको परसासने काम और पने टाइमिंग चेक्ट नहीं लेकिन हाँ चार गंटा की शुच्छा हमें अंधोलन में ऐसे लगा हैं और पिस थाकशी पर्क रिया के बाद आनों शॉड़ा भी आपको बहुता हैं आपकी उपस्तिती से अंदोलन में थुआ सरलाग रहा है कि सरकार के नीतियों खिलाफ हम लोग पर्टसन करी रहे हैं तो उनका कहाना है कि आपकी उपस्तिती हमारे लिए विधी वेवस्ता को डेमेज करें जब कि इसा कुछ नहीं था हम लोग तो सांतिपून तरीके से अंद करना है कि आपको करना की किसी अंदोलन किया था लेकिन उनका कहना था लेकिन लेकिन हमारी तरस से तकि पूरा अंदोलन जब से हमारी एंटरी विए टिल्हीं दोषले हो खीबक लाका की 분들은 जयंताव तो पहला थी आज तो सिख्डे चेहर्ण भाधत सिंग करते हैं अगर जब वह साथalten कीया हम लोग पीछे नहीं है परिणाम होता है तो हम लोग तो सबस्ट करते हैं दुनिया भाग जाए फरक नहीं पड़ता है हम लोग ठीके रहेंगे और आपको जो करना है बारना है सर फड़ना है लाठी दे पाव तोड़ना है पूरा को वाद है तो जब तक जिन्दा आ जब तक अम लोग पीछे ना हटेंगे ना रुखेंगे ना जुकेंगे तो आपकी रीहाई हो गई है रीहाई किया कहिए गए सरकार को पुलिस को बिवह ने हो तक क्थलू को केंगे जो रिपीट करते हैं कि आप थोड़ा सा क्यूं मुर्खता पूर्ण नितियां लेकर आते हैं। साट चालिस की निति कैसे चल सकती है। चालिस परसेंट आप पूरे भारत को बेंच दिजेगा नोक्रियों को। आप मांदरेश आप कहें, आप ओन रेकॉर्ड हैं। बहुत सारे परशासनिक लोग हमसे ऐसे मिलें, उन्होंने अपने दर्द को सुनाया कि देखिए, हम लोग भी जारखंट के हैं। बड़ी मुश्कील से तीसरा चौंथा अट्टम्ट में नोक्री लिए हैं। जारखंट चारागां क्यों पनेगां, दस परशन देजिए, नभे परशन जारखंट के रिजारबों। सबी भासा जारखंट के जितने भी छेत्री भासा हैं, उनका सर्वे करें, उनको सामील करें, उसे क्या बेरियर होगा। यह कितना सुन्दर बेरियर लगा है, बंगाल चली जाए है, यह कितना सुन्दर बेरियर लगा है। इतना बड़ा बेहुदगी के साथ मजाग चल रहा है इस राज्य में तो हमारी लड़ाई जो जैनमीन है वो हमारे साथ हैं बहुत सारे साथ ही मिले जो बुलन है भाई हम लोग विहार राज्य संबन्द है लेकिन आपकी लड़ाई में बिलकुल साथ यह साथ चालिस कहीं नह जैराम जी आज पूरा घटना गरम हुआ अप शुरुवात से पर बता दिजिए क्यों कि आपके कई जाने वाले जो लोग है वो पूछ रहे हैं कि जैराम को पुलिस ने हिरासत में लिये जाने के बाद से जैराम को छोड़ने तक पुलिस ने क्या कुछ किया आपके साथ है सबसे पहले हम लोग कभी भीड थी हम लोग जूटे हैं परशासन की दौरा जो बिधी वेवस्ता एडियम है महोदय उन्होंने अलांसमेंट की आपने माइक से कि आप लोग यहां से चले जाए नहीं तो हम लोग लाठी चार्ज करेंगे तो हमने कहा कि लाठी चार्ज कीज सब्सक्राइब करेंगे फिर हम लोग को वहां से एडियम महोदय के दवारा डिटेंड किया गया कि आज साम तक जब तक की मने साम नहीं डहलती है आपको डिटेंड किया जाता है और वहां लेकर जाते हैं दो तीन थाना चुकी हम लोग भी अपरची थे राची के चेत्रों से कहां का गुमाया का आइडिया नहीं है लेकिन दो तीन थाना का चक्कर हम लोग काटा गया फाइनली एक मैदान था खुला वहां ले जाकर हमें काफी मने आपको चोड़ा गया अभी अंधर अंधर जब साम ढल गई साम ढलने के आपको धुर्वा से किरफ्तारी करके आप लोग आप यहां से घर चले जाए रातरी को फिर बाकव सनाची मता तेवें कहते चोड़ा गया चेतावनी नहीं एक तरह से आगरह किया तरह भी लेकिन पर पत्रकारों से बात की तभी नहीं बोला लेकिन इस तरीके का महौल है यहां पर क्या कही है चात्रों को लेकर वो अस्मेंजर्स में हैं आप लोग सड़कों पर हैं लेकिन इस्थितिया कुछ सुधार्ती भी नहीं दिख रही है देखिए सबसे पहली बात है कोई भी लडाई तभी जिती जा सकती है तब जब तक कि प्रतियक राज्य में जितना भी जीला है जितना भी ब्लॉक है वहां के प्रतियक छात्रों में जब तक उनके पास जानकारी नहीं होगी आज मैं पढ़ने वाली वापड़ी सोसल मीडिया रिल्स में है टिक टॉक में है विडियोज में तोने क्या पता चलेगा कि हमारी राज्य के साथ क्या दूर दर्सा की जा रही है तो इसलिए जब पूरे स्टेट में मुव्मेंट होगा प्रतियक जिला का मुख्याले में ए से क्या होगा कि बहुत बहुतर रिजल्ट सामने आगा आज करना ही होगा अगर नहीं करते तो भारी भूल होगी वहले आज चुकिए स्टूडेंट है पढ़ने वाले पंद्रों साल साल से त्यारी कर रहे हैं तो हो सके हम भी अगर होते दो चलो भाई साथ ही है उसी में आप हैज आपुसरा जाताम है नहीं पुलत बहुतरा में लिखाता हैं को अदिकार विहारक चलो डिवाट कर लहां राजयों को रहे हैं रोभी पहर वहार को बाति वहार में पहला दिकार नहीं ह करता है उनके फ़म में लिखा है कि बंगाल कनीवासी हो वियार कनीवासी हो उडिशा कनीवासी हो तो जहरखन में खायने फ़म आ रहा है कि जहरखन कनीवासी हो यह भारत कनागरी क्यूं होगा तो यही हमारी मांगे हमारी लडाई किसी भी अस्तर से चात्रों की लडाई गलत नहीं ह आज अगर राज सरकार इस पर नियम नहीं बनाती है तो 20-25 सालों में जो जहर खंड के मूल लोग है वो धीरे धीरे अपने जमीनों को छोड़ते हुए अपने नोक्रियों को छोड़ते हुए और इसे नोक्रिया चिनी रहे है वो लोग कहे ना कहें रिफ्यूजी बन यह राज जी हमने हग पाने के लिए लिया है यह राज जी हमने उन्नती करने के लिए है